Hello dear students, welcome back to YB Biology Classes. आज की क्लास में हम बात करेंगे जो हम Paramecium caudatum की टाइप स्टडी पढ़ रहे थे उसकी जो थर्ड पार्ट है उसमें respiration, excretion, osmoregulation and then, uh, further reproduction. तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन। ये हमारी लास्ट, uh, जो पार्ट है टाइप स्टडी का वो रहेगा। हमने जो Paramecium caudatum है वो part one, part two and part three के अंदर हमने पढ़ा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन। देखिए जो रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन है वो इनका होगा थ्रू जनरल बॉडी सरफेस, कि कैसे कि, अ, जो ये Paramecium है, कि जो ये Paramecium है इस Paramecium की, अ, जो आउटर एनवायरनमेंट है उस एनवायरनमेंट के साथ में जो बॉडी है वो डायरेक्ट कांटेक्ट में है। जो Paramecium है वो एक सिंगल सेल का ऑर्गेनिज्म है और उसके एनवायरनमेंट में चारों ओर वाटर प्रेजेंट है। तो इस वाटर से ये डायरेक्ट क्या करेगा कि जो इसकी बॉडी सरफेस है वो डायरेक्ट, अ, वाटर के कांटेक्ट में है। तो जो एक्सक्रीशन भी करना होगा और जो रेस्पिरेशन भी करना होगा वो डायरेक्ट बॉडी सरफेस के थ्रू कर लिया जाएगा। तो इसको हम क्या बोलते हैं कि respiration and excretion through general body surface. और कैसा होगा रेस्पिरेशन में? एरोबिक होगा, ऑक्सीजन का यूज़ करेगा। और किसकी तरह, जैसे कि दूसरे प्रोटोजोन है, अमीबा है, उनकी तरह बिल्कुल सेम इनमें रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन की प्रोसेस चलती है। जो रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन है वो जो पेलिकल के थ्रू होगा, पेलिकल इनकी कैसी है, सेमी परमिएबल पेलिकल है, उसके थ्रू डिफ्यूज़न। डिफ्यूज़न क्या होता है कि movement of molecule from higher concentration to lower concentration. तो जहाँ हायर कंसंट्रेशन होगी वहाँ से मॉलिक्यूल मूव करके उस साइड में जाएगा जहाँ पर लोअर कंसंट्रेशन होगी। जैसे कि जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है वो वाटर के अंदर ज़्यादा है और ऑर्गेनिज्म के अंदर कम है, तो डिफ्यूज़न कहाँ से कहाँ होगा ऑक्सीजन का, कि इस साइड से, अ, जो वाटर है उस साइड से और इनर साइड में होगा। और जो सी ओ टू है उसकी कंसंट्रेशन बॉडी के अंदर ज़्यादा है तो डिफ्यूज़न के थ्रू सी ओ टू कहाँ जाएगी, बाहर जाएगी। वाटर की कंसंट्रेशन बॉडी के बाहर ज़्यादा है और अंदर कम है तो अंदर जाएगी, अंदर जाएगा वाटर सिंपल डिफ्यूज़न के थ्रू। और जो एन एच थ्री है, अमोनिया है, जो इनका नाइट्रोजनस वेस्ट है, उसकी कंसंट्रेशन बॉडी में हमेशा ज़्यादा रहती है, तो जो अमोनिया है वो कहाँ जाएगा, वो बाहर की ओर मूव करेगा। तो वाटर अंदर आएगा, सी ओ टू बाहर जाएगी, ओ टू अंदर आएगा और एन एच थ्री बाहर आएगा। तो इन जो ये वाली जो, अ, चार यहाँ पर ये बना रखे हैं कि O two, S two, C O two, N H three, इनके अंदर ये कैसे आते हैं कि जो ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है, ये वाली जो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है, इस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू पास ऑन होके डिफ्यूज़न की प्रोसेस से आएँगे। Oxygen dissolved in water is diffused in, कि जो ऑक्सीजन वाटर में डिजोल्व है वो अंदर आएगी और जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के लिए है उसे यूज़ किया जाएगा। जितना भी कैटाबॉलिक वेस्ट होगा सी ओ टू की प्रो फॉर्म में और जो नाइट्रोजनस वेस्ट है अमोनिया, वो सिंपली डिफ्यूज़न की प्रोसेस के थ्रू बॉडी से बाहर वाटर में रिलीज़ किए जाएँगे, क्योंकि इनकी कंसंट्रेशन हमेशा ऑर्गेनिज्म की बॉडी में ज़्यादा होती है। तो अंदर ज़्यादा कंसंट्रेशन है, बाहर कंसंट्रेशन कम है, तो ऑब्वियसली डिफ्यूज़न की process higher to lower side में होगी, अंदर से बाहर की ओर ये मूव करेंगे। और इसके अलावा क्रिस्टल्स प्रेजेंट होते हैं साइटोप्लाज्म में, जो कि एक्चुअल में एक्सक्रीटरी ही प्रोडक्ट हैं, जो कि डिसॉल्व होंगे और एलिमिनेट होंगे with the fluid of contractile vacuole. ये जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है क्रिस्टल्स की फॉर्म में, ये जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है उसकी हेल्प से बॉडी से बाहर एलिमिनेट किए जाएँगे। जैसे ये ए है, बी में क्या दिखा रखा है, वैक्यूल इन सिस्टोल की, फ़िलहाल जो वैक्यूल है वो सिस्टोल में है, उसका साइज छोटा है, वो कॉन्ट्रैक्शन में है, और जो रेडियल कैनाल है वो डायस्टोल में है। फिर वैक्यूल किसमें, डायस्टोल में है, रिलैक्स है, और रेडियल कैनाल किसमें है, कॉन्ट्रैक्शन में है। वैक्यूल जो वैक्यूल है वो ब्रस्ट होगा। जैसे यहाँ पर सिस्टोल का मतलब कि यहाँ जो हम साइज से रिलेटेड बात करें कि यहाँ जो वैक्यूल है उसका साइज़ कम है फ़िलहाल, उसके अंदर अभी स्पेस है वाटर को डालने के लिए, जो जो रेडियल कैनाल है वो कौन रिलैक्सेशन में है। फिर जो रेडियल कैनाल है उनका जो वाटर है सारा वो कहाँ आएगा, इस वैक्यूल के अंदर आएगा। और वैक्यूल जब भर जाएगा बिल्कुल, तो जब वो फटेगा तो वाटर को बाहर की ओर रिलीज़ कर देगा। तो ये है इनका रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन। Then हम बात करें ओस्मो रेगुलेशन की, तो ओस्मो रेगुलेशन क्या है? ओस्मो रेगुलेशन एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसके थ्रू हमारे जो बॉडी के फ्लूइड्स हैं उनका जो ऑस्मोटिक प्रेशर है उसे मेंटेन किया जाता है, उसे बैलेंस किया जाता है कि ऑस्मोटिक प्रेशर को इसके अंदर जो बॉडी के फ्लूइड्स हैं उनके प्रेशर को मेंटेन किया जाएगा। और ये किसके थ्रू होगा, यहाँ पर ये होगा थ्रू कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल। और हमें पता है कितने कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल हैं, यहाँ पर दो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल हैं, एक एंटीरियर साइड पे और एक पोस्टीरियर साइड पे। जो एक्सेस ऑफ वाटर है बॉडी के अंदर अक्यूमुलेट होगा कंटिन्यूअसली एंडोऑस्मोसिस के थ्रू, वो कंसंट्रेशन है बॉडी की साइटोप्लाज्म की वो हमेशा हाई होती है एक्सटर्नल मीडियम से, इसलिए बाहर से पानी है वो एंडोऑस्मोसिस के थ्रू कंटिन्यूसली अंदर आता रहेगा। स्मेल जो स्मॉल क्वांटिटी है वाटर की वो इंजेस्टेड फूड के थ्रू भी इनटेक की जाएगी। तो एक तो एंडोस्मोसिस के थ्रू वाटर है बॉडी के अंदर आ रहा है, दूसरा इंजेस्टेड फूड के अंदर वाटर अंदर आ रहा है, तो जो एक्सेस ऑफ वाटर है उसे अगर बाहर नहीं निकाला गया तो जो ऑर्गेनिज्म है वो ब्रस्ट हो सकता है। इसलिए जो एक्सेस ऑफ वाटर है उसे एक्सपेल आउट किया जाता है, बाहर निकाला जाता है with the help of contractile vacuole. जो एक कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और एक्सपेंड करते हैं, जैसे कि ये सिस्टोल में जाएंगे और डायस्टोल में जाएंगे एट रेगुलर इंटरवल। और इसका जो पाथवे है कि जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है उसमें कहाँ से किस तरीके से, अ, कौन से पाथवे से जो एक्सेस ऑफ वाटर है वो एंटर करेगा, तो जो साइटोप्लाज्म का एक्सेस ऑफ वाटर है वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में एंटर करेगा, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में एंटर करेगा। Then यहाँ से वो कहाँ जाएगा, वो यहाँ ये नेफ्रिडियल ट्यूब्यूल है, इन नेफ्रिडियल ट्यूब्यूल के अंदर एंटर करेगा। नेफ्रिडियल ट्यूब्यूल से होता हुआ वो कहाँ आता है, फीडर कैनाल में आता है। और फीडर कैनाल से ये जो ये वाली है ये फीडर कैनाल है, और फीडर कैनाल से फर्दर वो कहाँ पे आएगा, रेडियल कैनाल में आएगा। रेडियल कैनाल से वो फर्दर एंटर करता है इन कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, और कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल के जो मायोफाइब्रिल है इनके कॉन्ट्रैक्शन की वजह से वाटर है वो बाहर निकलेगा और pore of ejection of water, pore for ejection of water के थ्रू जो वाटर है वो बॉडी से इजेक्ट आउट होगा। तो ये पाथवे हमें याद रखना है कि सबसे पहले कि जो, अ, वाटर है वो कहाँ आया, वो आया साइटोप्लाज्म से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, फिर नेफ्रिडियल ट्यूब्यूल में, फिर फीडर कैनाल में, फिर रेडियल कैनाल में, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल में, फिर पोर के थ्रू बाहर निकला। और ये जो डायग्राम है ये डायग्राम हमें अच्छे से ड्रॉ करना है, ये डायग्राम की आप प्रैक्टिस करेंगे। Then we comes to reproduction in protozoa. जो रिप्रोडक्शन है वो दो तरीके का होता है, ये हमने पहले बात की हुई है, asexual and not true sexual. Sexual लेकिन अच्छे से ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं है। यहाँ पर जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मेन होता है वो होता है न्यूक्लियर रीऑर्गेनाइजेशन और हेरिडिटरी मटेरियल है उसके अंदर वेरिएशन आती है। जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो बाय ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन होगा, और जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो कॉन्जुगेशन से, एंडोमिक्सिस से एंड ऑटोगेमी से किया जाएगा। कुछ सर्टेन कंडीशन है, जैसे फॉर एग्जांपल अनफेवरेबल कंडीशन आई फूड की, टेम्परेचर की, उस ड्यूरिंग जो, अ, Paramecium है वो अपने चारों ओर सिस्ट की कवरिंग, एक सिस्ट वॉल की कवरिंग बनाएगा जिसे हम एनसिस्टमेंट प्रोसेस बोलते हैं। तो एनसिस्टमेंट के अंडर ये जाएगा, अपने चारों ओर सिस्ट की कवरिंग बनाएगा, जो सिस्ट है वो इसकी प्रोटेक्शन करेगी और इसे जो एक जगह से दूसरी जगह डिस्पर्सल में भी हेल्प करेगी। ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन हम डिस्कस करें तो जो ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन है उसे और क्या बोला जाता है, हॉरिजेंटल बाइनरी फिजन। और ये during favourable condition transverse binary fission perform किया जाएगा। इसमें क्या होता है कि जैसे ये हमें A B C D E करके पाँच डायग्राम बनाने हैं, इनमें पहले में हम ये Paramecium को अच्छे से ड्रॉ करके दिखाएँगे। दूसरे वाले में हम क्या करेंगे कि यहाँ हमें दिखाना है कि जो मैक्रोन्यूक्लियस है वो मैक्रोन्यूक्लियस डिवाइड कर रहा है ए माइटोटिकली, वो डिवाइड कर रहा है, और जो ये माइक्रोन्यूक्लियस है ये डिवाइड कर रहा है माइटोटिकली। ए माइटोटिक डिवीजन कौन कर रहा है, मैक्रोन्यूक्लियस, एंड माइक्रोन्यूक्लियस है वो माइटोटिक डिवीजन कर रहा है। ओरल ग्रूव है वो क्या हो रहा है, ये डिसअपियर हो रहा है, ओरल ग्रूव डिसअपियर होगा धीरे धीरे। फिर यहाँ नया एक कॉन्स्ट्रिक्शन बनने लगेगा कि यहाँ से अब जो हॉरिजॉन्टल डिवीज़न है वो होगा, तो यहाँ कॉन्स्ट्रिक्शन बनने लगेगा इस साइड में और इस साइड में, दोनों साइड में नए ओरल ग्रूव की फॉर्मेशन होगी और जो ये न्यूक्लियाई है वो फर्दर डिवाइड होंगे। यहाँ पर ये नए कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल बन गए, बक्कल कैविटी बन गई और ओरल ग्रूव बन गए, और यहाँ पर जो ये प्लेन है डिवीज़न का ये आ गया, और इस प्लेन ऑफ डिवीज़न से नए दो डॉटर Paramecium की फॉर्मेशन हुई। जो नई डॉटर Paramecium बनेंगी, जो एंटीरियर साइड में बनेगी उसको हम नाम देंगे प्रोटर, और जो पोस्टीरियर साइड में बनेगी उसको हम नाम देंगे ओपिस्थी। कि यहाँ पर एंटीरियर में बनेगी प्रोटर और जो पोस्टीरियर है उसमें क्या बनेगी, ओपिस्थी बनेगी। Paramecium डिवाइड करेगा एक दिन में दो से तीन बार बाई बाइनरी फिजन, और ये टाइम लेता है नियर अबाउट थर्टी मिनट का। और फर्दर जो ये सेपरेशन है एक दूसरे से वो अलग से थोड़ा सा और एक दो घंटे का टाइम लेगा। और यहाँ पर क्लोन प्रोड्यूस किए जाते हैं जो, जो कि जेनेटिकली एक दूसरे से सिमिलर होंगे। Then हम कॉन्जुगेशन की बात करते हैं, से, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें कि जो न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजेशन है उसमें क्या होगा, तो ये सारे स्टेप दिखा रखे हैं, इन्हीं स्टेप को आप थ्योरी के अंदर लिखेंगे कि सबसे पहले क्या होगा कि जो दो Paramecium है वो आपस में एक दूसरे के साथ में जो, अ, यहाँ इनके सीलिया हैं, सीलिया की हेल्प से ज्वाइन होंगे, और जिस साइड में ओरल ग्रूव है उस साइड में, उस साइड से ये एक दूसरे से ज्वाइन होते हैं। इनको अब हम नाम देंगे कॉन्जुगेट। जो कॉन्जुगेंट है वो क्या करेंगे, जब वो एक दूसरे से ज्वाइन होंगे तो उसके जो मैक्रो न्यूक्लियस है दोनों के, वो मैक्रो न्यूक्लियस डिसइंटीग्रेट होंगे और डिसअपियर हो जाएँगे मैक्रो न्यूक्लियस। फिर जो डॉटर न्यूक्लियाई है वो डिवाइड करेगा micro nuclei, micro nuclei divide करेगा और एक डॉटर सेल बनाएगा, वो फर्दर डिवाइड करेगा और फिर उससे ऐसे ये चार माइक्रो न्यूक्लियाई बनेंगे। इन चार माइक्रो न्यूक्लियाई में से यहाँ भी और यहाँ भी तीन डिसइंटीग्रेट हो जाएँगे और कौन बचेगा? सिर्फ एक माइक्रो न्यूक्लियाई बचेगा। ये एक माइक्रो न्यूक्लियाई है वो फर्दर डिवाइड करेगा, माइटोसिस करेगा और वो दो ऐसे दो न्यूक्लियाई बने, इन दो न्यूक्लियाई में से एक मेल प्रोन्यूक्लियाई की तरह काम करेगा और एक फीमेल प्रोन्यूक्लियाई की तरह काम करेगा। जो इसका मेल प्रोन्यूक्लियाई है वो इसके साइटोप्लाज्म में जाएगा और इसका जो मेल प्रोन्यूक्लियाई है वो इसके साइटोप्लाज्म में जाके फ्यूज़ करेगा फीमेल प्रोन्यूक्लियाई से। तो यहाँ पर जाइगोट न्यूक्लियस बनेगा। फिर जो जाइगोट का न्यूक्लियस है और ये दोनों सेपरेट हो गए, दोनों जो एक्स कॉन्जुगेंट हैं वो सेपरेट हुए। सेपरेट होने के बाद क्या होगा कि अब इन्हें क्या बोलेंगे, एक्स कॉन्जुगेंट बोलेंगे। जो कॉन्जुगेंट थे वो आपस में ये एक दूसरे से सेपरेट हो गए। और अब हम एक की बात करते हैं कि इन दोनों में से अब हम एक को उठाएँगे और उसके अंदर फर्दर स्टडी करेंगे। और जैसे दूसरे डायग्राम में जो ये डायग्राम है ए एंड बी, इसमें ये दोनों जो एक्स कॉन्जुगेंट हैं इन दोनों को अलग अलग करके दिखा रखा है। देखो इनमें जो ये वेरिएशन है डॉट की फॉर्म में, वो वेरिएशन दोनों के साइटोप्लाज्म में वेरिएशन से दोनों का जो पाथवे है वो दिखा रखा है कि यहाँ जैसे हम एक को पढ़ लें तो दूसरा ये दोनों सिमिलर चल रहे हैं। ये eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen और जो ये वाले सीरीज़ है लाइन और ये वाली लाइन दोनों सिमिलर है। जाइगोट का जो न्यूक्लियस है वो फर्दर डिवाइड करेगा, दो डॉटर न्यूक्लियाई बनेंगे, माइटोसिस करेगा ये, और फिर चार डॉटर न्यूक्लियाई बनेंगे, फिर आठ डॉटर न्यूक्लियाई बनेंगे। और जो ये आठ डॉटर न्यूक्लियाई है इनमें से चार तो मैक्रो न्यूक्लियाई बन गए कि ये जो चार हैं वो फर्दर चार मैक्रो न्यूक्लियाई बन गए। इनमें से तीन डिसइंटीग्रेट होंगे, जो ये माइक्रो न्यूक्लियस थे ये जो माइक्रो न्यूक्लियस बचे वो तीन डिसइंटीग्रेट हुए, एक बचा। फिर एक के अंदर फर्दर माइटोटिक डिवीज़न होंगी, दो बनेंगे। और फिर क्या किया जाएगा कि डॉटर सेल में ये दो डॉटर सेल बनेंगी, ये जो दो डॉटर Paramecium है इनके अंदर दो दो माइक्रो न्यूक्लियस और एक एक मैक्रो, दो दो मैक्रो न्यूक्लियस और एक माइक्रो न्यूक्लियस को ट्रांसफ़र किया गया है। फर्दर ये डिवाइड करेंगी और क्या करेंगी, एक मैक्रोन्यूक्लियस एक माइक्रोन्यूक्लियस एक मैक्रोन्यूक्लियस एक माइक्रोन्यूक्लियस को डिवाइड करके चार डॉटर Paramecium की ये फॉर्मेशन करेंगी। तो आप ये ध्यान से बनाएँ कि जो ये वन टू थ्री जो ये नंबर डाले हुए हैं, ये जो सारे डायग्राम है, इन डायग्राम के अंदर जो मेन न्यूक्लियस है, यहाँ पर देखो जो हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बात की थी तो वहाँ पर न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजेशन के ही बारे में बात की थी। तो जो न्यूक्लियर रीऑर्गेनाइजेशन है वो हमें अच्छे से याद करना है। एक बार हम फिर से रिपीट करते हैं कि पहले ये दो Paramecium साथ आएँगे, साइटोप्लाज्म की कंटिन्यूटी होगी, कॉन्जुगेशन ट्यूब बनेगी, कॉन्जुगेंट बोलेंगे। फिर जो मैक्रोन्यूक्लियस है वो डिसइंटीग्रेट होगा, डिसअपियर हो जाएगा, और जो माइक्रोन्यूक्लियस है वो डिवाइड करेगा, मियोसिस करेगा, चार डॉटर न्यूक्लियाई बनेंगे, इसमें से तीन डिसइंटीग्रेट होंगे, एक बचेगा, एक फिर फर्दर से डिवाइड करेगा, दो दो न्यूक्लियाई बने, इन दो में से एक मे, मेल प्रोन्यूक्लियाई और एक फीमेल प्रोन्यूक्लियाई की तरह एक्ट करेगा। जो मेल प्रोन्यूक्लियाई है वो आपस में एक्सचेंज होंगे और फीमेल प्रोन्यूक्लियाई से फ्यूज़ करके जाइगोट की फॉर्मेशन करेंगे। जाइगोट फर्दर डिवाइड करेगा, चार न्यूक्लियस बनेंगे, उसमें से फिर आठ बनेंगे, आठ में से चार तो मैक्रोन्यूक्लियस बन गए, जो चार माइक्रोन्यूक्लियस बचे उसमें से तीन डिसइंटीग्रेट हो गए, एक बचा, एक फर्दर माइटोसिस करेगा, फिर ये जो डॉटर न्यूक्लियाई है वो सेपरेट हो जाएंगी। यहाँ देखो कॉन्स्ट्रिक्शन आ चुका है, फिर ये सेपरेट होंगी, एक के अंदर दो तो मैक्रोन्यूक्लियस और एक माइक्रोन्यूक्लियस है। फर्दर उससे फिर चार डॉटर Paramecium बनेंगी जिनके अंदर एक एक माइक्रोन्यूक्लियस और एक एक मैक्रोन्यूक्लियस बचे हुए हैं। Then factor and कौन कौन सी कंडीशन है जो कि कॉन्जुगेशन को अफेक्ट करती है। तो कॉन्जुगेशन है doesn't occur under favourable condition की जो कॉन्जुगेशन है वो फेवरेबल कंडीशन में नहीं होता। कॉन्जुगेशन है वो कैसी कंडीशन में होगा? कॉन्जुगेशन अनफेवरेबल कंडीशन में होगा कि जैसे शॉर्टेज ऑफ फूड आया, शॉर्टेज ऑफ फूड आने की वजह से कंजुगेशन होगा, या फिर जो पर्टिकुलर बैक्टीरिया की डाइट है उन उनमें चेंज आने की वजह से कंजुगेशन होगा, कुछ केमिकल है उनकी वजह से कॉन्जुगेशन को इंड्यूस किया जाएगा कुछ स्पीसीज में, तो कॉन्जुगेशन है वो फेवरेबल कंडीशन में नहीं होता है, वो अनफेवरेबल कंडीशन में होगा। A certain range of light and temperature differing with species is said to be essential for conjugation to occur. कि खाना प्रॉपर होना चाहिए, लाइट प्रॉपर होनी चाहिए, टेम्परेचर प्रॉपर होना चाहिए, कि एक सर्टेन रेंज चाहिए कॉन्जुगेशन को होने के लिए टेम्परेचर की और लाइट की। अगर वो रेंज है तो कॉन्जुगेशन होगा, उस, उस रेंज के अलावा अगर दूसरी लाइट की रेंज है या दूसरे टेम्परेचर की रेंज है तो कॉन्जुगेशन नहीं होगा। कॉन्जुगेशन यूजुअली स्टार्ट होता है early in the morning and continue रहेगा टिल आफ्टरनून। कॉन्जुगेटिंग इंडिविजुअल है वो यूजुअली स्मॉलर साइज के मिलते हैं then normal individual. जो पेयरिंग है कॉन्जुगेट की उस, उन्हें हम क्या बोलते हैं? Isogamous. And there is no morphological sexual dimorphism into male and female conjugant. कि जो दो कॉन्जुगेंट आपस में एक दूसरे से आके फ्यूज हुए हैं उनके अंदर हम ये देख के नहीं बता सकते कि कौन सा मेल है कौन सी फीमेल है, तो कोई भी मॉर्फोलॉजिकल सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म प्रेजेंट नहीं होता है। तो जो कॉन्जुगेंट की पेयरिंग होती है उन्हें हम क्या बोलते हैं? आइसोगैमस टाइप ऑफ कॉन्जुगेंट बोलते हैं। एग्लूटिनेशन फेवर करता है कॉन्जुगेशन को कि जो इंटरेक्शन है मेटिंग टाइप का वो सीलिया के ऊपर एक particular type of substance localised है, उनके इंटरेक्शन की वजह से आपस में वो एग्लूटिनेट करेंगे और उसकी वजह से कॉन्जुगेशन को फेवर किया जाएगा। अब सिग्निफिकेंस क्या है कॉन्जुगेशन की, इंपॉर्टेंस क्या है? रिजुविनाइनेशन की जो अगर जो बाइनरी फिजन है वो कंटिन्यू होता रहा, बार बार बाइनरी फिजन ही होता रहा सेवरल जनरेशन के लिए, तो जो Paramecium है वो अपनी वाइगर, जो अपनी आइडेंटिटी है उसे लूज कर देगा और एंटर कर and enter upon a period of depressed physiological efficiency and senescence, और वो अपनी जो आइडेंटिटी है उसे लूज़ करके, मेटाबॉलिक एक्टिविटी है उनकी एफिशिएंसी को लूज़ करके और सेनिसेंस की ओर लीड करेगा। इंडिविजुअल है अगर उसमें बार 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 बाइनरी फिजन होता रहा तो वो मल्टीप्लाई करना छोड़ देगा, सीज हो जाएगा मल्टीप्लाई करने से और अपने साइज में वो रिड्यूस होगा, धीरे धीरे उसके अंदर डीजनरेशन होगा ऑर्गेनाइजेशन में और वो फाइनली उसकी डेथ हो जाएगी। तो इस टाइप के जो डिके है, अगर ऐसा ही होता रहा, बाइनरी फिजन होता रहा, तो जो Paramecium की जो रेस है वो ही ख़त्म हो जाएगी। तो इस रेस को डिके होने से बचाने के लिए कॉन्जुगेशन है वो ज़रूरी है। जो कॉन्जुगेशन है वो क्या करता है, वो रिस्टोरेशन की प्रोसेस करता है। Restore to and the process seem to rejuvenate and receive revive the lost vigority for asexual reproduction. तो कॉन्जुगेशन है वो होना ज़रूरी है ताकि जो उसने अपनी वाइगरिटी जो वाइगर है वो लॉस किया है उसे वो दोबारा से रीगेन कर सके फॉर सेक्सुअल एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। दूसरा कॉन्जुगेशन में न्यूक्लियर रीऑर्गेनाइजेशन होता है कि during conjugation the nuclear apparatus is reorganized and a readjustment occur between it and the cytoplasm. जो मैक्रोन्यूक्लियस है वो अपनी पोटेंशियलिटी को लूज करेगा और मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ को परफॉर्म नहीं करेगा। बाद में क्या किया जाएगा कि नया मैक्रोन्यूक्लियस बनेगा और उसे फिर से रिन्यू किया जाएगा, अपनी वाइटलिटी को वो फिर से गेन करेगा और मेटाबॉलिक एक्टिविटी को वो काफ़ी स्पीड से फिर से करने लगेगा। Then heredity variation की बात करें तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो फ्यूज़न के थ्रू होता है उसके अंदर जो हेरिडिटी मटेरियल है वो पेरेंट से आता है, तो कोई भी चेंज नहीं होता, अनचेंज्ड प्रोजेनी में डाला जाएगा। लेकिन जो Paramecium है जिनके अंदर कॉन्जुगेशन हुआ है तो कॉन्जुगेशन की वजह से दो लाइन की ब्लेंडिंग होगी कि जो दो कॉन्जुगेशन है, दो कॉन्जुगेंट है, दो Paramecium है, उनके जो न्यूक्लियर मटेरियल है उसका फिर से रीऑर्गेनाइजेशन होगा, उनकी ब्लेंडिंग होगी और एक अलग नए तरीके की वेरिएशन सामने आएगी। Then ये था कॉन्जुगेशन। अब हम बात करते हैं अबाउट एंडोमिक्सिस। एंडोमिक्सिस में क्या होगा कि जैसे ये Paramecium है, इसमें ये मैक्रोन्यूक्लियस, ये माइक्रोन्यूक्लियस, एंडोमिक्सिस मतलब खुद में ही जो न्यूक्लियर मटेरियल है वो मिक्स होके रह जाएगा। न्यूक्लियस है, माइक्रो न्यूक्लियस है, वो डिवाइड करेगा, दो माइक्रो न्यूक्लियाई बने, फिर धीरे धीरे जो मैक्रो न्यूक्लियस है वो डिसइंटीग्रेट होगा, दो से चार माइक्रो न्यूक्लियाई बनेंगे, फिर चार से आठ माइक्रो न्यूक्लियाई बनेंगे और जो मैक्रो न्यूक्लियस है वो पूरे तरीके से डिसइंटीग्रेट हो चुका है, डिसअपियर हो चुका है। आठ माइक्रो न्यूक्लियाई बनेंगे, आठ में से छः तो डिसइंटीग्रेट कर जाएँगे, बचेंगे कितने, दो। ये दो माइक्रो न्यूक्लियाई बने। अब पैरामीशियम डिवाइड करके दो डॉटर सेल की फॉर्मेशन करेगा। जब ये दो डॉटर सेल की फॉर्मेशन करेगा तो दोनों में एक एक न्यूक्लियस को डाल देगा। अब फर्दर दोनों डॉटर सेल के अंदर जो न्यूक्लियाई है वो क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, दो बनेंगे, एक से दो, दो से चार, फिर जो चार बने उनमें से दो तो मैक्रो न्यूक्लियस में कन्वर्ट हो गए और दो माइक्रो न्यूक्लियस में हो गए। फिर जो मैक्रो न्यूक्ली माइक्रो न्यूक्लियस है वो फर्दर से डिवाइड करेंगी, दो डॉटर सेल में फिर से डिवाइड होंगी पैरामीशियम, और जो दो डॉटर सेल बनी उसमें एक मैक्रो न्यूक्लियस और दो माइक्रो न्यूक्लियस। इस तरीके से ये एंडोमिक्सिस के थ्रू प्रोसेस की जाएगी। एंडोमिक्सिस में दूसरा कोई पैरामीशियम हाथ नहीं लगाएगा, साथ में नहीं आएगा, सिर्फ एक ही पैरामीशियम है उसके अंदर ये सारा न्यूक्लियर डिवीज़न हमें देखना है, हमें न्यूक्लियस नंबर ऑफ न्यूक्लियाई है वो ध्यान में रखने हैं। Then autogamy की बात करें तो ऑटोगेमी में क्या होता है कि इसमें भी सेल्फ ही चलेगा, सारा जो न्यूक्लियर रीऑर्गेनाइजेशन है वो खुद में ही चलेगा कि मैक्रोन्यूक्लियस माइक्रोन्यूक्लियस, वो जो मैक्रोन्यूक्लियस है वो डिसइंटीग्रेट होगा, डिसअपियर होगा। माइक्रोन्यूक्लियस के क्या होंगे, दो से आठ होंगे, आठ में से सात डिसइंटीग्रेट हुए, एक बचा, एक क्या करेगा, दो में डिवाइड होगा, ये गैमेटिक न्यूक्लियाई बोलेंगे इन्हें। जो ये गैमेटिक न्यूक्लियाई है ये आपस में फ्यूज करके क्या कर जाएँगी, जाइगोट न्यूक्लियस बना देंगी। फिर जो ये जाइगोट न्यूक्लियस है ये फर्दर क्या करेगा, ये चार में डिवाइड होगा। जब ये चार में डिवाइड होगा तो दो तो मैक्रो न्यूक्लियस और दो माइक्रो न्यूक्लियस। अब दो में जो मैक्रो न्यूक्लियस हैं वो दो ही रहेंगे, माइक्रो है वो दो से चार होंगे, फर्दर कंस्ट्रिक्शन से डिवाइड होगा और ये डॉटर न्यूक्लिय डॉटर पैरामीशिया बनेंगे। डॉटर पैरामीशिया जैसे ही यहाँ पर ये पेरेंट पैरामीशिया था वैसे ही यहाँ पर डॉटर पैरामीशिया बनेंगे। तो ऑटोगैमी और एंडोमिक्सिस में क्या फ़र्क है कि यहाँ पर जो डिवीज़न है वो एक बार हुआ है, दो डॉटर सेल्स बनी है। यहाँ पर जो डिवीज़न है वो दो बार हुआ है कि एक बार तो यहाँ पर दो डॉटर सेल बनी, फिर इन दो से फर्दर चार बनी, तो चार डॉटर पैरामीशियम बनती है एंडोमिक्सिस में और दो डॉटर पैरामीशियम बनती है ऑटोगैमी के अंदर।
और कॉन्जुगेशन के अंदर भी हम बात करें तो कॉन्जुगेशन में आठ, यहाँ पर दो कॉन्जुगेंट थे तो दो से आठ की एक से चार डॉटर सेल, डॉटर Paramecium बनेंगी। ऑटोगेमी में दो बनेंगी, एंडोमिक्सिस में चार बनेंगी। तो जो इनके मेन जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस का हमें याद रखना है कि कब कहाँ कौन सा न्यूक्लियस डिवाइड हुआ, उससे फिर कितनी डॉटर सेल बनी, ये मेन यहाँ पर न्यूक्लियस का है। बस आपका जो न्यूक्लियस का नंबर है, डिवाइड कहाँ कर रहे हैं और नई डॉटर सेल कहाँ बन रही है, आपको वो याद रखना है, वो मेन है इसके रिप्रोडक्शन में। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिप्रोडक्शन इन Paramecium मोस्टली पूछा जाता है। Thank you for watching my videos.